हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। Welcome है आपका Nishu's Idea में। और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ स्कूल में डांस परफॉर्मेंस के लिए बच्चों को कैसे तैयार करें, classicaldance ke liye makeup kaise karen। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं यहाँ पे अपने बिट्टू को तैयार कर रही हूँ, इनका स्कूल में डांस परफॉर्मेंस है। तो सबसे पहले फेस को क्लीन कर लें, फेस वॉश कर लें एंड उसके बाद हम लगाएंगे मॉइस्चराइज़र। तो ये है एपीसॉफ्ट मॉइस्चराइज़र विथ सनस्क्रीन भी है इसमें। और ये makeup look डे टाइम का है, मॉर्निंग टाइम का है, इसलिए सनस्क्रीन ज़रूर लगाएं। सो इसमें दोनों हैं तो अच्छे से लगाएंगे और फिर इसको अच्छे से मसाज करके हम एब्जॉर्ब करवाएंगे। यहाँ पे चल रहा है इनका मस्ती, आप देख सकते हो। Then हम लगाएंगे makeup प्राइमर, जो कि मैंने लिया है लैक्मे का, और ये है blur perfect makeup primer. So कोई भी makeup हो, बच्चों का हो या बड़ों का, makeup प्राइमर स्किप नहीं करना चाहिए। Makeup प्राइमर लगाने से हमारी स्किन बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है और इसके ऊपर जो भी हम makeup फाउंडेशन या कोई भी makeup प्रोडक्ट लगाते हैं तो बहुत ही ईजिली ग्लाइड हो पाता है, ब्लेंड हो पाता है और हमारा makeup बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग एंड फ्लॉलेस दिखता है। तो आप देख सकते हो, इसको अच्छे से ब्लेंड करें और फिर हम लगाएंगे यहाँ पे फाउंडेशन, जो कि मैंने लिया है मेबलिन फिट मी फाउंडेशन। तो बहुत ही थोड़ा सा प्रोडक्ट लेंगे क्योंकि बच्चों का जो स्किन होती है बहुत ही सॉफ्ट फ्लॉलेस होती है। सो यहाँ पे आपको ज़्यादा प्रोडक्ट की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस इवन टोन जहाँ जहाँ थोड़ा सा डार्कनेस होता है वहाँ पे आपको प्रोडक्ट लगाना है और फिर इसको हम ब्लेंड कर लेंगे। थोड़ा सा नेक पे लगाएंगे, यहाँ पे हैंड पे भी लगाएंगे क्योंकि आप आ, स्कूल जाने से सनटैन हो जाता है। तो ये देखिए, अब हम इसको ब्लेंड कर लेंगे अच्छे से एंड ब्लेंडिंग में अच्छा टाइम दे जिससे कि makeup बहुत अच्छे से फाउंडेशन जो है हमारी स्किन में ब्लेंड हो पाए एंड makeup बहुत ही फ्लॉलेस दिखे। और आप देख सकते हो। सो इसको हम टाइम देते हुए ब्लेंड कर लेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे मैंने कॉम्पैक्ट लिया है जो कि है लैक्मे का सन एक्सपर्ट कॉम्पैक्ट पाउडर। और अब हम इसको डैब डैब मोशन में पूरे फेस एंड नेक पे अच्छे से लगाते हुए सेट कर लेंगे। उसके बाद करेंगे आई makeup, जो कि हमें पिंक आई makeup रखना था। तो यहाँ पे पिंक आई शेडो लेके पूरे आईलिड पे, क्रीज एरिया पे, दोनों आँखों में अच्छे से अप्लाई कर लें एंड ब्लेंडिंग में टाइम दे, तब आपका बहुत ही क्लीन makeup look आएगा। और बच्चों के ऊपर पिंक आई makeup बहुत ही खिलता है, बहुत ही अच्छा लगता है। यहाँ पे लाइटिंग की प्रॉब्लम हो रही होगी तो आप देख सकते हो हम लोग नाइट में शूट कर रहे थे तीन चार बजे रात को। तो अब हम लगाएंगे यहाँ पे लाइनर, जो कि लाइनर हमें और काजल बोल्ड रखना था, मोटा लाइनर लगाना था। तो यहाँ पे आपको ध्यान देते हुए अप्लाई करना पड़ेगा धीरे धीरे, क्योंकि बच्चे बहुत हिलते हैं, सो इसमें ख़राब होने का डर रहता है। ये जो लाइनर है ये है मेबलिन का, तो बहुत ही इजी हो जाता है लगाना। आप देख सकते हो थोड़ा सा नीचे ख़राब हो गया है, जो कि हम बाद में ठीक कर लेंगे। उसके बाद मैंने मेबलिन का ही क्लोसल काजल यूज़ किया है, जो कि लॉन्ग लास्टिंग है, स्मज प्रूफ है। अगर काजल, मस्कारा या लाइनर फैल जाए तो यहाँ पे आपको लेना होगा माइसेलर वाटर कॉटन के साथ और फिर वहाँ से उसको रिमूव कर दे एंड उसके ऊपर आपको अप्लाई करना है फाउंडेशन या कंसीलर। ब्लेंड कर लें अच्छे से और फिर पाउडर से सेट कर दें तो आपका परफेक्ट लुक फिर से हो जाएगा। तो दोनों लोअर लैश लाइन पे मोटा सा काजल अप्लाई कर लेंगे एंड उसके बाद लगाएंगे ब्लशर एंड हाइलाइटर। तो इस तरह से हम चीक पे ब्लशर थोड़ा सा ज़्यादा लगाएं, बच्चों के ऊपर बहुत ही अच्छा लगता है पिंक शेड लेके। एंड नोज़ पे लगाएं हाइलाइटर और चीक बोन पे, चिन पे, फोरहेड पे हाइलाइटर लगाएं और ब्लेंड कर लें सबको। कॉन्टोर नहीं करना है। सो, उसके बाद मैंने लिया है बोल्ड रेड कलर लिपस्टिक और इसको लिप्स पे अप्लाई करेंगे और फिर अच्छे से मिक्स कर दें। और ज्वेलरी आप देख सकते हो आपको गोल्ड टोन में रखना है, साड़ी के साथ मैच करता हुआ पूरा बैंगल सेट और माथा पट्टी, चोकर, नेकलेस। सो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं आईब्रो फिल इन करना भूल गई थी, तो पेंसिल लेकर सेट कर लेंगे और कोम से इसको हम सेट कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हो मैंने कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद मैंने लिया है मेबलिन का क्लोसल मस्कारा और इसको हम ध्यान से अप्लाई करें यहाँ पे, नहीं तो आपका मेकअप ख़राब हो सकता है। और बच्चों को बोले सेंटर में देखें और फिर अप्लाई करें, बहुत मुश्किल होता है लगाना। उसके बाद हम मेकअप फिक्सर लगाएंगे जिससे कि मेकअप लॉन्ग लास्टिंग हो, वाटरप्रूफ हो। और यहाँ पे देख रहे हो, देख सकते हैं आप इनका मस्ती। और ये रहा इनका फाइनल मेकअप लुक, आप देख सकते हो बहुत ही प्यारी क्यूट सी लग रही है मेरी प्रिंसेस। सो ये आप हेयर स्टाइल गजरा मैंने पहले ही बना लिया था। तो सिंपल डोनट बन के साथ आपको टाइटली गजरा बन बनाना है एंड ज्वेलरी ये सारा कुछ, और बिंदी रेड लगाना है। उसके चारों साइड आपको कुमकुम वाइट कलर में या वाइट पेंट के साथ, अगर आपके पास कुमकुम नहीं है तो इस तरह से लगाना है। हाथ एंड पैरों में आलता लगाना है। सो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.